गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, जयतु संस्कृतम। डाउटफुल क्वेश्चन सीरीज का बारहवां टेस्ट आज मैं आपके लिए लेकर यहाँ उपस्थित हुई हूँ। आशा है आप सारे वीडियो को बहुत अच्छे से देख रहे होंगे और समझ रहे होंगे। चलिए शुरू करते हैं डाउटफुल क्वेश्चन सीरीज का टेस्ट नंबर बारह। देखिए, टेस्ट नंबर बारह का पहला प्रश्न है, पाणिनीय शिक्षायाम स्वराः कति विधः? पाणिनीय शिक्षा में स्वर कितने हैं? पाणिनीय शिक्षायाम स्वराः कति विधः। देखिए, ये क्वेश्चन पहले भी मैं बहुत ट्रिकी तरीके से लेकर आई थी आपके सामने, आज फिर आपको दोबारा रिवीजन करवा देती हूँ। जब भी पाणिनीय शिक्षा में, जब भी पाणिनीय शिक्षा में या तो स्वर की बात आ जाए या व्यंजन की बात आ जाए या कुल वर्ण की बात आ जाए, तो आपको कुछ भी नहीं करना है, आपको केवल 21 का पहाड़ा बोलना है। 21 का पहाड़ा ऐसे बोलेंगे, 21, 42 और तिरसठ। तो पाणिनि शिक्षा में स्वर तो हो गई 21 या 22, 21 से आपको याद रहेगा 21 या 22, व्यंजन हो गए 42 और वर्ण हो जाएंगे, देखिए 21 या 22 दो ऑप्शन थे, तो वर्ण हो जाएंगे तिरसठ या चौंसठ। तो ये आपसे पाणिनि शिक्षा में कुल वर्ण कितने हैं, तिरसठ ऑब्लिक चौंसठ, ये पहले पूछा गया है। और स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही मुश्किल होता है याद करना कि माहेश्वर सूत्र के अनुसार कितना है, पाणिनि शिक्षा के अनुसार कितना है, तो बिल्कुल भी कंफ्यूज होने की आवश्यकता नहीं है। आपको सिर्फ 21 का पहाड़ा तीन बार बोलना है, आपके स्वर, व्यंजन एवं वर्ण तीनों के आंसर मिल जाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट का सही उत्तर था ऑप्शन द। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सेकंड, इत संज्ञक सूत्रम नास्ति। निम्नांकित में से इत संज्ञक सूत्र कौन सा नहीं है? कौन सा सूत्र है जो कि इत संज्ञक नहीं है? ऑप्शन अ है हलंत्यम। हलंत्यम जो सूत्र है वो संज्ञा प्रकरण का एक सूत्र है। हलंत्यम सूत्रानुसार हलंत्यम क्या करता है? किसी भी अंतिम वर्ण, कोई भी अंतिम वर्ण जो अंत में हो, हलंत हो एवं व्यंजन हो। देखिए इस ण की विशेषता देखिए, ये अंत में है, ये व्यंजन है और ये हलंत है। ये तीन विशेषताएं जिसमें भी हैं उस वर्ण की इत संज्ञा करता है कौन? हलंत्यम। तो हलंत्यम सूत्र अंतिम व्यंजन वर्ण की इत संज्ञा करेगा, अर्थात ये संज्ञा प्रकरण का महत्वपूर्ण इत संज्ञक सूत्र है। दूसरा सूत्र है आपका लशक्व तद्धित तद्धिते। ये सूत्र आपका ल हलंत, श हलंत एवं क वर्ग, कवर्ग अर्थात क ख घ घ इनकी इत संज्ञा करता है। कहाँ से करेगा? धातु के आगे से। कोई हमें शब्द दे रखा है उस शब्द में आगे से करेगा। जैसे कि हमारा प्रत्यय का नाम है ल्यूट, तो ट की इत संज्ञा तो आपका हलंत्यम ही करेगा। फिर सुनेंगे, ट की इत संज्ञा तो हलंत्यम ही करेगा, क्योंकि पीछे वाले वर्णों को हटाने का अधिकार केवल हलंत्यम के पास है। किंतु आगे यदि ल्यूट में ल दे रखा है तो लशक व तद्धिते सूत्रानुसार इस ल की इत संज्ञा हो जाएगी। अब देखिए तीसरा सूत्र दे रखा है चूटुहु। चूटू सूत्र चवर्ग एवं टवर्ग की इत संज्ञा करता है। चूटू जो सूत्र है वो च वर्ग एवं ट वर्ग की इत संज्ञा करता है। तो देखिए यदि किसी प्रत्यय में आगे पीछे तो केवल हलंत्यम का ही अधिकार है, यदि किसी प्रत्यय में आगे चवर्ग एवं टवर्ग दे रखा है तो उसकी इत संज्ञा करने का अधिकार है चूटू सूत्र का। तो ये तीनों सूत्र तो आपके इत्संज्ञक सूत्र हैं, किंतु तस्य लोपः यह इत्संज्ञक सूत्र नहीं है। तस्य लोपः तो जिन वर्णों की उत्संज्ञा हुई है उन इत्संज्ञक वर्णों उन इत्संज्ञक वर्णों को हटाने वाला सूत्र है तस्य लोपः। फिर दीजिएगा तस्य लोपः वह सूत्र है जो कि इत्संज्ञक वर्ण घोषित हो जाने के पश्चात उन इत्संज्ञक वर्णों को हटाने का कार्य करेगा, अर्थात लोप का कार्य करेगा। तो तस्य लोपः इत्संज्ञक सूत्र बिल्कुल भी नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर दो का सही उत्तर हो गया ऑप्शन द। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास क्वेश्चन नंबर तीन, हरिर धन रम्यः संधि पदम किम। हरिर के साथ रम्य मिलाने पर संधि पद क्या बनेगा? देखिए विसर्ग संधि का एक सूत्र है रोरी, और ये रोरी सूत्र हमसे कहता है कि र वर्ण के पश्चात पुनः र आने पर पहले वाले र का लोप हो जाएगा। तो सूत्रानुसार पहले वाले र का हमने लोप कर दिया, अब हमारे पास बच गया हरिधन रम्यः। और एक सूत्र आपका पुनः है ढ्र लोपे पूर्वस्य दीर्घो अण। देखिए REET वाले स्टूडेंट्स को बिल्कुल भी ये सूत्र याद करने की आवश्यकता नहीं है, केवल आप सुन लीजिए कि र के पश्चात र आने पर पहले वाले र का लोप हो जाता है, और जिस र का लोप हुआ है उसके आगे वाली मात्रा यदि छोटी है तो उस ह्रस्व को दीर्घ कर दीजिए। सूत्र था ढ्र लोपे पूर्वस्य दीर्घो अण, अर्थात अण को दीर्घ कर दो, तो इस री की मात्रा को दीर्घ करेंगे तो आपका सही उत्तर हो जाएगा हरिरम्यः, हरिरम्यः, और इसका सही उत्तर है ऑप्शन ब।
नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर चार, प्रौढ़ः पदस्य संधि विच्छेदः किम भविष्यति? प्रौढ़ पद का संधि विच्छेद क्या होगा? ऑप्शन अ है प्रधन ओढ़, ऑप्शन ब है प्रधन औढ़, ऑप्शन स है प्रधन उढ़ और ऑप्शन द है प्रधन उढ़। देखिए दोनों स्थानों पर उढ़ दे रखा है, किंतु आपको याद रखना है कि प्रधन बड़ी मात्रा वाला उढ़ बनेगा प्रौढ़, प्रधन बड़ी उ मात, उ मात्रा वाला बनेगा प्रौढ़ी। तो प्रौढ़ एवं प्रौढ़ी में बड़ा उ रहेगा। बहुत ही महत्वपूर्ण बात है और बहुत ही अच्छा एग्जाम्पल भी है ये अपने आप में। अच्छा, यदि पूछा जाए कि प्रौढ़, प्रौढ़ी इन सब में कौन सा, कौन सी संधि है, तो आपको याद रखना है कि ये गुण संधि के अपवाद हैं, अतः ये अतः ये वृद्धि संधि में जाएंगे। तो ये वृद्धि संधि के उदाहरण हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर पाँच, शार्गिंजयः, यहाँ ऊपर रेफ आएगा। शार्गिंजयः पदे संधिरस्ति, शार्गिंजयः पद में कौन सी संधि है? देखिए इसका विग्रह कर कर देखते हैं। इसका विग्रह है शार्गीन प्लस जयः, शार्गीन प्लस जयः। अब देखिए न जो है वो त थ द ध न अर्थात स्तो, स्तो में है स एवं तवर्ग, तो तवर्ग का ही न यहाँ पर आया है। तो शार्गिन में तो आया है स्तो और पीछे दे रखा है जयः। अब ये जो ज है ये चवर्ग का है, तो पीछे आएगा आपका इश्चु। स्तो के बाद इश्चु आने पर स्तो के स्थान पर भी इश्चु लग जाएगा, इसको कहते हैं इश्चुत्व संधि। तो क्वेश्चन नंबर पाँच का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ब इश्चुत्व संधि। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर छः, शुद्ध वाक्यम किम अस्ति? शुद्ध वाक्य कौन सा है? ऑप्शन अ है कक्षायाम षड सप्तति जनाः सन्ति। देखिए ये मात्रा बाय मिस्टेक लग गई है, बिंदी अनुस्वार, उसको आप हटा दीजिएगा। कक्षायाम षड सप्तति जनाः सन्ति, सप्तति अर्थात सित्तर और षड का मतलब है छः, अर्थात सित्तर और छः छिहत्तर। तो कक्षा में छिहत्तर जनाः सन्ति, तो ये बिल्कुल शुद्ध वाक्य है। ऑप्शन ब पति पत्नी नगरम गच्छतः, गच्छति गच्छतः, गच्छतः अर्थात दो लोग जा रहे हैं।
पति पत्नी, देखिए पति पत्नी यदि दोनों पद साथ में हैं, आपने देखा होगा कि राम और हरि, तो राम हरि नहीं लगेगा, राम हरऊ लगेगा। आपने देखा होगा सीताराम। इस एग्जाम्पल को इस तरह से देखें कि पति पत्नी जब दोनों एक साथ हैं, दो लोग हैं, तो यहाँ द्वंद्व समास होता है। जैसे कि मैंने कहा सीताराम होता तो सीता के स्थान पर तो अपन सीता ही लिखते, लेकिन राम शब्द का अपन को द्विवचन लगाना होता तो सीता रामऊ, बहुत ही कॉमन एग्जाम्पल आपने सुना होगा। तो इसी प्रकार हमें भी याद रखना है कि जब भी दो पद एक साथ हों तो आपको याद रखना है कि दूसरे वाले पद की द्वितीया विभक्ति आपका द्विवचन चलेगा। तो पति पत्नी का सही उत्तर हो जाएगा पति पत्न्यौ, पति पत्न्यौ अर्थात पति और पत्नी दोनों नगरम गच्छति। तो यह आपका अशुद्ध पद था और यहाँ पर आपका समास बनता है द्वंद्व समास। ऑप्शन स देखिए, चतस्रीणाम बालिकानाम अहम जानामि, चार बालिकाओं को मैं जानता हूँ, यह भी बिल्कुल सही बात है। नेक्स्ट द ऑप्शन यथा बीजम तथा अंकुरः, यह भी ऑप्शन बिल्कुल सही है। तो क्वेश्चन नंबर छः में अशुद्ध पद था पति पत्नी, जिसके स्थान पर पति पत्न्यौ सीता रामौ के स्थान पर हमें करना चाहिए था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर सात, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है ये। रिक्त स्थान द्विजः श्रेष्ठतमः, रिक्त स्थाने का विभक्ति भविष्यति? रिक्त स्थान द्विजः अर्थात ब्राह्मण श्रेष्ठ है। अब देखिए ब्राह्मण किसमें श्रेष्ठ है, यहाँ नर शब्द की विभक्तियां दी गई हैं, अर्थात नरों में, मनुष्यों में ब्राह्मण श्रेष्ठ है। यहाँ रिक्त स्थान की जगह क्या आएगा? तो देखिए कवीनाम कविषु वा कालिदासः श्रेष्ठतमः, नदीनां नदीषु वा गंगा पवित्रतमा, पुस्तकानां पुस्तकेषु वा रामायणं प्राचीनतमम्। इस प्रकार के वाक्य आपने पढ़े होंगे कि बहुत बुरे समुदाय में से, बहुत बड़े समुदाय में से जब किसी एक व्यक्ति को हम पृथक करते हैं तो वह व्यक्ति तो प्रसन्न हो जाता है, किंतु जो पूरा समुदाय बच गया है उस पूरे समुदाय में हम षष्ठी या फिर सप्तमी का बहुवचन देते हैं। ध्यान दीजिएगा, तो यहाँ पर भी द्विजः श्रेष्ठतमः, ब्राह्मण तो श्रेष्ठ है, लेकिन पूरा समुदाय जो है उसमें लगेगी षष्ठी या सप्तमी विभक्ति का बहुवचन।
तो देखिए, नर की आपका मूल शब्द है नृ, नृ अर्थात मनुष्य जाति, तो मनुष्य जाति की षष्ठी एवं सप्तमी विभक्ति देखनी है। ऑप्शन अ है नराणाम अशुद्ध, नरेशु अशुद्ध है, नरात अशुद्ध है। आपको लगाना था नृणाम, या फिर आप लगा सकते थे नृषु, इन दोनों में से कोई भी विभक्ति। तो यहाँ दे रखी है नृषु, तो क्वेश्चन नंबर सात का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन द। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर आठ, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है यह भी। रिक्त स्थान दृष्टः हरिः, रिक्त स्थान दृष्टः हरिः। अब यहाँ पुण्य शब्द को जोड़ने पर यह पता चलता है कि पुण्य के कारण देखे हरि, यानी कि हरि का दर्शन मुझे अपने पुण्यों के कारण हुआ है। देखिए यहाँ कारण शब्द की बात आ गई है। एक सूत्र आपने देखा होगा हेतु। हेतु सूत्र हमसे कहता है कि जहाँ पर भी कारण की बात हो वहाँ तृतीया विभक्ति लगेगी। तो हरि को देखने का मेरा कारण क्या था कि मैंने पुण्य किया, इस कारण मुझे हरि का दर्शन हुआ। तो पुण्य अपना कारण है और कारण में तृतीया विभक्ति लगेगी। तो राम का रामेण, वैसा पुण्य का पुण्येन। तो क्वेश्चन नंबर आठ का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ब। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर नाइन, रिक्त स्थान हरि ही अलम। रिक्त स्थान हरि ही अलम अर्थात हरि पर्याप्त है, हरि पर्याप्त है। देखिए नमः स्वस्ति स्वाहा स्वधा अलम वषट योगात, इस सूत्रानुसार आपका जो अलम अव्यय है उसके दो अर्थ हैं। एक तो है आपका पर्याप्त और एक है आपका निषेध। ध्यान दीजिएगा, एक तो है पर्याप्त और दूसरा है निषेध। देखिए पर्याप्त में चार अक्षर दिखाई दे रहे हैं, तो यदि पर्याप्त अर्थ में जब भी अलम का प्रयोग होगा तो वहाँ चतुर्थी विभक्ति लगेगी। निषेध में तीन अक्षर दिखाई दे रहे हैं, तो जहाँ पर भी निषेधार्थक अलम अव्यय होगा वहाँ तृतीया विभक्ति लगेगी। पूरी कोशिश है मेरी कि मैं आपको उंगली पकड़कर चलना सिखाऊं। बहुत ही बच्चों जैसे ट्रिक्स लेकर आ रही हूँ ताकि जिनका पहले संस्कृत नहीं था टेंथ के बाद वो लोग भी कम से कम अट्ठाईस उनतीस नंबर तो ला ही पाएँ। इसी उद्देश्य के लिए बहुत ही सरल सरल ट्रिक्स, बहुत ही बच्चों जैसी बातें करके मैं आपको पढ़ाती हूँ। तो आशा है आप भी बहुत अच्छे से इसको सीख रहे होंगे। देखिए फिर से सुनेंगे, नमः स्वस्ति स्वाहा स्वधा अलम वषट योगात च। इस सूत्रानुसार जो अलम पद आता है वह अलम पद दो अर्थों वाला है।
अर्थात अलम का एक तात्पर्य पर्याप्त भी है और दूसरा निषेध भी है। पर्याप्त अर्थ में जब अलम आएगा तो चतुर्थी विभक्ति लगेगी, निषेध अर्थ में जब अलम आएगा तो वहाँ तृतीया विभक्ति लगेगी। तो यहाँ देखिए दैत्यों, देखो निषेध की बात नहीं है, यहाँ पर्याप्त की बात है। तो दैत्यों के लिए हरि अलम, दैत्यों अर्थात बहुत सारे राक्षसों के लिए तो हमारे हरि अर्थात भगवान ही अलम अर्थात पर्याप्त हैं। तो बहुत सारे दैत्यों के लिए तो दैत्य शब्द का चतुर्थी बहुवचन लगेगा, तो आपका सही उत्तर हो जाएगा दैत्येभ्यः। नेक्स्ट प्रश्न है आपका प्रश्न नंबर दस, सह रिक्त स्थान हेतुना उदयपुरे वसति। सह रिक्त स्थान हेतुना उदयपुरे वसति। आपको याद रखना है, जहाँ पर भी हेतु की बात आ गई वहाँ आपकी विभक्ति हो जाएगी तृतीया। हेतु के साथ सर्वनाम शब्द आ गया। देखिए किम, कस्य, केन, कह, ये सब किम सर्वनामक शब्द के रूप हैं। जब हेतु के साथ कोई सर्वनामक शब्द आ जाता है तो दोनों में समान विभक्ति लगेगी। तो हेतु नाम में तृतीया लगी है तो आपका किम शब्द की भी तृतीया लगेगी और किम शब्द की तृतीया विभक्ति है केन। देखिए अकेला हेतु आएगा तो तृतीया लगेगी, हेतु के साथ सर्वनामक शब्द आया तो जो विभक्ति हेतु में है वही सर्वनामक की भी लगेगी, तो केन हेतुना। किंतु यदि देखो पीछे आपका हेतु हो, पीछे आपका यदि आ गया हेतु हो, एक मात्रा है देखिएगा, हेतु हो या आपका आ गया निमित्तस्य या आ गया कारणस्य, इस प्रकार से पीछे यदि षष्ठी विभक्ति आ गई तो आपको आगे भी षष्ठी विभक्ति भरनी पड़ेगी। तो पीछे हेतु कारण निमित्त में जो विभक्ति है ऐसी ही विभक्ति आगे लगेगी। इसी कारण यहाँ पर पीछे तृतीया है तो हमको आगे सर्वनामक शब्द की भी तृतीया विभक्ति लगानी पड़ी। इस कारण सह केन हेतुना उदयपुरे वसति। तो क्वेश्चन नंबर दस का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन स। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर ग्यारह, सर्वस्मिन आत्मा अस्ति। सर्वस्मिन आत्मा अस्ति, सब जगह पर आत्मा है। तो सर्वस्मिन आत्मा अस्ति यहाँ पर किस प्रकार का आधार है? देखिए एक सप्तमी विभक्ति का सूत्र है आधारो अधिकरणम। इस सूत्रानुसार आधार तीन प्रकार के हैं। एक है आपका औपश्लेषिक आधार, दूसरा है वैषयिक आधार और तीसरा है अभिव्यापक आधार। तो आधार के कितने भेद हैं? तीन भेद हैं।
देखिए यहाँ दे रखा है सर्वस्मिन आत्मा अस्ति, अर्थात आत्मा सब जगह है, आत्मा सब जगह है, ईश्वर सर्वस्मिन अस्ति, सर्वस्मिन वायु अस्ति। तो सर्वस्मिन करके कोई भी बात आ जाए, अर्थात सब जगह ईश्वर है, सब जगह आत्मा है। और यदि कोई विषय वस्तु या कोई सब जगह है तो वो बहुत ही व्यापक है। इस कारण आपका आधार हो जाएगा अभिव्यापक आधार। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर बारह, रिक्त स्थान अंतरेण न सुखम। रिक्त स्थान अंतरेण न सुखम। देखिए द्वितीया विभक्ति का एक सूत्र है अंतरा अंतरेण युक्ते। अंतरा अंतरेण युक्ते, अंतरा एवं अंतरेण शब्द का प्रयोग होने पर किसके बिना सुख नहीं है या किसके बीच में, किसके का जो आंसर है उसमें द्वितीया विभक्ति लगानी है। तो यहाँ किसके बिना सुख नहीं है, प्रश्न का उत्तर मिल गया हरि के बिना सुख नहीं है, और हरि की द्वितीया विभक्ति हो जाएगी हरिम। तो क्वेश्चन नंबर बारह का सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन द. नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर तेरह, यह आपका वाच्य परिवर्तन से संबंधित प्रश्न है। देखिए प्रश्न में लिखा है अहम अस्मिन गृहे वसामि, मैं इस घर में रहता हूँ। देखिए वाच्य परिवर्तन करते समय केवल हमें कर्ता, कर्म और क्रिया ही परिवर्तित करने हैं, इसके अतिरिक्त हमें कुछ भी परिवर्तित नहीं करना है। तो देखिए अहम, अहम का आपको भरना है तृतीया विभक्ति। अहम की तृतीया विभक्ति हो जाएगी मया। आपको कर्ता के स्थान पर तृतीया विभक्ति लगानी है तो अहम का हो जाएगा मया। अस देखिए इसके पश्चात हमें देखना है कर्म कौन सा है। कर्म में हमें लगानी है प्रथमा विभक्ति। अस्मिन आपका कर्म नहीं है, ग्रहे आपका कर्म नहीं है। कर्म यदि नहीं है तो हमें विभक्ति भी नहीं लगानी है। फिर हमें लगानी है धातु। ये जो धातु है वसामी, वसामी धातु का मूल पद है वस, और इस वस धातु को संप्रसारण होकर व के स्थान पर उ लग जाता है, तो आपका सही पद बन जाएगा उष्यते।
सही पद बन जाएगा उष्यते। तो अहम के स्थान पर मया लिखना है, वसामी के स्थान पर उष्यते लिखना है। और इसके पश्चात देखिए कोई भी पद आपको परिवर्तित नहीं करना है, क्योंकि आपको केवल कर्ता, कर्म एवं क्रिया ही परिवर्तित करने हैं। इसके अलावा आपको कोई पद परिवर्तित नहीं करना है। तो अस्मिन के स्थान पर अस्मिन ही आएगा, गृहे के स्थान पर गृहे भी आएगा। तो क्वेश्चन नंबर तेरह का सही उत्तर हो गया ऑप्शन ब। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका क्वेश्चन नंबर चौदह, अशुद्ध पदम किम? अशुद्ध पद कौन सा है? ऑप्शन अ है रूपवद भार्यः, रूपवद भार्यः, रूपवती भार्या यस्य सः, सुंदर पत्नी है जिसकी वह। यहाँ पर बहुव्रीहि समास होगा और बहुत ही महत्वपूर्ण उदाहरण है ये, इसको जरूर से कंठस्थ करें, परीक्षोपयोगी है। युधिष्ठिरार्जुनौ, जैसे माता पितरौ, माता च पिता च, माता पितरौ, वैसे युधिष्ठिरः च अर्जुनः च इति युधिष्ठिरार्जुनौ, यहाँ पर द्वंद्व समास ही होगा। ऑप्शन द देखिए प्रत्यक्षम, प्रत्यक्षम में प्रति उपसर्ग है और देखिए उपसर्ग प्लस संज्ञा प्लस नपुंसकलिंग, यहाँ पर तीनों पद दे रखे हैं, उपसर्ग, संज्ञा और नपुंसकलिंग। अक्षम अक्षम प्रति प्रत्यक्षम, यहाँ पर अव्ययीभाव समास ही होगा। तो देखिए ऑप्शन अ, ब एवं द तीनों शुद्ध हैं, किंतु संज्ञा परिभाषम, संज्ञा च परिभाषा च, संज्ञा और परिभाषा इनका समूह, तो यहाँ पर समाहार द्वंद्व समास होता है और समाहार द्वंद्व समास सदैव नपुंसक लिंग में चलता है। तो संज्ञा च परिभाषा च तयोः समाहारः, यहाँ पर समाहार द्वंद्व समास होता, किंतु यहाँ दे रखा है आपका केवल समास। केवल समास में तो आपको केवल दो उदाहरण याद करने हैं, वागर्थाविव एवं भूतपूर्वः। तो यहाँ पर प्रश्न नंबर चौदह में संज्ञा परिभाषम यह पद बिल्कुल अशुद्ध है। नेक्स्ट प्रश्न है आपका सुहृद पदे समासः कः? सुहृद पद में कौन सा समास है? सुहृद पद में कौन सा समास है? देखिए आपको याद करना है कि सुहृद में आएगा आपका शोभनम हृदयम यस्य सः, शोभनम हृदय।
यस्य सह, सुंदर है हृदय जिसका वह, इस आधार पर सुहृद में हो जाएगा आपका बहुव्रीहि समास। शोभनम हृदयम यस्य सह। सुहृद को भाई भी कहते हैं और मित्र भी कहते हैं, क्योंकि हमारी हम, हमारी अपने भाई के साथ और मित्र के साथ बहुत ही अच्छी विचारधारा मिलती है। तो सुहृद अर्थात जिसका हृदय सुंदर है वही मित्र एवं भाई है। अब देखिए सुहृद के स्थान पर, सु के स्थान पर यदि कु आ जाता, जैसे कि कुमाता, कुपुत्र, तो जिसमें कु आ जाता वह आपका कर्मधारय समास बनेगा। ध्यान दीजिएगा, कुमाता, कुपुत्र, कदन्नम, इस प्रकार के शब्दों में जब बुरे अर्थ में कु या कद शब्द का प्रयोग होगा तो समास हो जाएगा कर्मधारय समास। तो देखिए डाउटफुल क्वेश्चन सीरीज का यह टेस्ट यहीं समाप्त होता है। पूरी मेरी, मेरा प्रयास है कि मैं आपको तीस में से तीस नंबर दिलवाऊं, इसलिए मैं बहुत मेहनत करती हूँ, बहुत अच्छे प्रश्न आपके लिए लेकर आती हूँ। आप भी मेरे प्रयास को सफल बनाने के लिए टेस्ट सीरीज़ को कम से कम दो बार देखें और विषय वस्तु जहाँ पर भी समझ में नहीं आ रही है, अपना पर्सनल कॉन्टैक्ट नंबर भी मैंने यहाँ पर शेयर किया है, आप डायरेक्टली मुझसे बात करके प्रश्न का समाधान पूछ सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।